जो कॉंप्रोमाइस टिक्री होता है उस पे डॉक्ट्रिन ओफ इस्टॉपल अप्लाई होता है बट उस पे डॉक्ट्रिन ओफ रेस्जुडिकाटा अप्लाई नहीं होता है मैंने अपने प्रिवेस वीडियो में बता रखा है कि doctrine of rest judicata apply क्यों नहीं होता है बट मैं आपको एक चीज यहाँ पर clear करना चाहूंगी again कि doctrine of rest judicata इसलिए apply नहीं होता है क्योंकि आपको जैसे कि पता होगा कि doctrine of rest judicata तब apply होता है जब court ने वहाँ पे कुछ अपना judgment दिया हो जहाँ पे court ने finally decide किया हो matter को और फिर वहाँ पे bound करता है doctrine of rest judicata enough further subsequent litigation पे bind करता है कि parties दुबारा same cause of action पे subsequent litigations नहीं ला सकते हैं अगर court ने finally decide कर दिया है तो doctrine of rest judicata apply होता है जब आप compromise degree देखते हैं तो यहाँ पे court ने कोई भी अपना judgment नहीं दिया होता है और नहीं court ने कुछ भी यहाँ पे decide किया होता है केवल जो court होते हैं वो यहाँ पे parties जो होते हैं during the pendency of the suit party केवल अपना खुद से agreement करते हैं और वो settle करते हैं disputes को तो इसलिए यहाँ पे जो court होते हैं उनकी कोई भी यहाँ पे final authenticity नहीं होती है court की वहाँ पे court ने वहाँ पे किसी भी court ने उस suit में कोई भी अपना एक adjudication नहीं किया होता है और matter को decide नहीं किया होता है इसलिए compromise degree पे doctrine of rest to decata apply नहीं होता है बट क्या apply होता है यह आपको मैंने initial में ही बताए कि compromise degree में doctrine of estropal apply होता है जैसे कि आपको पता होगा कि doctrine of estropal क्या होता है आपको common language में में बताऊं तो जैसा कि आपने previously कुछ statement अगर बोले हैं और उस statement से regarding अगर कुछ आपकी rights है claims है और आपने वहाँ पे previous अपने statement में अगर आप agree कर जाते हैं उस rights और claims से regarding तो बाद में आप previously जो आपका statement recorded होता है regarding rights and claim और अगर वो expressively या impliedly अगर आप court देखती है कि या तो वो expressly या impliedly court found कर लेती है कि आपने उस claim और right से regarding कुछ assert किया था और आपने वहाँ पे अपना एक क्या दिया था express या implied अपना opinion वहाँ पे आपने दिया था और अगर वो record में रहता है तो वहाँ पे doctrine of extrapol apply होता है तो जैसा कि compromise degree में क्या होता है parties खुद से agree करती है तो यहाँ पे जब party agree करती है तो doctrine of extrapol apply हो जाता है क्योंकि मैंने previous video में भी बता रख है and again अगेन आपको बताती हूँ कि जब भी court compromise सबसे पहले parties जब agree करती है तो order pass होता है then उसके बाद court दोनों parties को सुनती है और उनकी सारे statement को record भी करती है जो भी उनके statement जो होते है regarding of compromise degree तो वहाँ पी यह recorded रहता है तो यहाँ पे ना stopper apply होता है क्योंकि parties अपने previous जो भी statement जो पार्टी जो previous अपने statement को record करवाते हैं court के सामने regarding claim and rights तो वह बाद में उन सारे statement से जो record करवाई रहते हैं उसे अबाद में क्या नहीं कर सकते हैं मुकर नहीं सकते हैं जैसे कि एक layman language नहीं बोला चाहिए आप उसे deny नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पे court आपको stop करती है तो doctrine of stopper apply होता है ना कि doctrine of rest जो decata apply होता है अगर doctrine of stopper के लिए भी आप cancel कैसे करवा सकते हैं इसका भी एक provision है इसके लिए क्या कर सकते हैं जब parties के बीच में compromise हो जाता है तो उसे क्या माना जाता है operate as a doctrine of stopper तो यहाँ पे doctrine of stopper apply होता है जो binding होती है parties पे बट वह कब तक उसको set aside भी किया जा सकता है अगर वो उसी court के सामने application move करे under the order 23 rule 3 then court उसको set aside कर सकते हैं बट वो court के उपर depend करता है कि किस extent तक court वहाँ पे यह देखती है कि आपने किस fact से regarding किस claim से regarding आपने अपने आपको वहाँ पे assert किया था उस fact से regarding कि हा मैं मानता हूँ और inside terms and conditions पे मैं agree हो रहा हूँ तो court तो आपको stopple का apply करेगे और आपको stop करेगे कि आप उस claim को दुबारा नहीं हटा सकते हैं compromise degree को cancel नहीं करवा सकते हैं but another fact court को दिख के आता है ना उन सारे statement को पढ़ने के बाद तो court cancel कर सकती है तब doctrine of stopple apply नहीं होता है बट कभी भी compromise degree पे doctrine of res judicata apply नहीं होता है तो I hope इस वीडियो की थ्रुआ को clear हुआ हो कि doctrine of res judicata क्यों apply नहीं होता है और doctrine of stopple क्यों apply होता है in a compromise degree Thank you so much